राजीव विंदल को विधानसवा स्पिकर की घुशना के बाद सोलन में उनके समर्टकों में निराशा देखने को मिली सोलन पहुंचने पर राजीव विंदल ने कारेकरतों को सम्भोधित किया और उन्हें दोबारा चैस करने का प्रयास किया साथ ही उन्हें भासपा की परदेश में शांदार जीत के लिए बढ़ाई दिया और कहा कि हिमाजल में कॉंग्रिस के कुशाशन से लोग मुक्त हुए हैं और एक ने यूग की शुरुआत हुई है जिसमें भासपा कारेकरताओं का सरहनी योगदान रहा है नाहन के विधायक और नामित विधान सुभा अधिक्ष राजी विंदल ने इस मौके पर कहा कि हिमाजल में भासपा ने प्रचन बहुमत हासल किया है और भासपा ने कॉंग्रिस के कुशाशन को खतम कर जनहित के नीर्ने लेना इस सरकार ने अरहंभी कर दिया है विंदल ने कहा कि परदी सरकार ने उन्हें विधान सुभा स्पीकर बनाने की घोशना की है जो उनके लिए एक गौर्व का विशे है और वो इस पद की गरिमा को बनाये रखने के लिए वो हर्प संभब परियास करेंगे भारतिय जनता पार्टी ने इतनी शांदार विजे प्राप्त किये सरकार बनाई है और मुझे भी पार्टी ने एक बहुत बड़े पद के उपर विराजमान करने की घोशना की है स्पीकर का पद गरिमा मई पद है और उस पद के प्रती मुझको